Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ किचन रिलेटेड कुछ टिप्स और उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी, आपको पसंद आएंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
फेस्टिवल सीज़न में जब भी हम मिठाई बनाते हैं तो कंडेंस मिल्क का जो कैन होता है वो आधा या वन फोर्थ बच ही जाता है। तो उसको स्टोर करने के लिए मैं इस तरह से इको बेक की शीट को डबल फोल्ड कर दे रही हूँ और उसको एक टाई से इस तरह से पैक कर देंगे। तो इस तरह से ये जो आपका कंडेंस मिल्क है ये ख़राब नहीं होगा। इसे आप फ्रिज में स्टोर करें तो बहुत लंबे टाइम तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं और ये बिल्कुल भी जमेगा नहीं और ना ही ये ख़राब होगा। इसी तरह से काफ़ी सारी सब्जियां ऐसी होती हैं जो पूरी यूज़ नहीं होती। जैसे यहाँ पर मैं खिचड़ी बना रही थी तो थोड़ी सी लौकी यूज़ की और बाकी की हमारी बच गई है, तो इसको भी इसी तरह से आप कवर कर लें, ऊपर से इलास्टिक बैंड से टाइट कर दें तो ये भी आपकी काफ़ी लंबे टाइम तक ख़राब नहीं होती, साथ ही ये सूखती भी नहीं है। नेक्स्ट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही हेल्दी डेजर्ट आप कह सकते हैं, या इसे आप ब्रेकफास्ट में भी इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कोकोनट मिल्क लिया है वन फोर्थ कप और इसमें ऐड किया है चिया सीड और इसको दे देंगे एक अच्छा सा मिक्स। तो यहाँ पर वन फोर्थ कप के साथ एक स्पून मैंने चिया सीड डाला है और कोकोनट किस तरह से बनाते हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी वीडियो में बताया है। इसके बाद इसको मैंने चार से पाँच घंटे के लिए रख दिया था और ये देखिए कितना थिक हो गया है चिया सीड फूल कर। तो इस तरह से हमारा ये पुडिंग का बेस रेडी हो गया है। आप इसको इस तरह से भी इंजॉय कर सकते हैं, थोड़ा सा हनी डाल,
बट मैं इसको आज फ्रूट के साथ सर्व कर रही हूँ। तो यहाँ पर एक टॉल ग्लास मैंने लिया है जिसके बेस में मैंने थोड़े से फ्रूट्स डाले हैं। तो फ्रूट्स आप अपनी चॉइस के ले सकते हैं जो भी सीज़न में अवेलेबल हों। मैं आज बनाना, एप्पल और अनार के साथ इसे बना रही हूँ। मैंगो सीज़न में है तो फिर आप मैंगो के साथ भी इसे ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है। और यहाँ पर जस्ट आपको लेयरिंग करनी है, एक लेयर फ्रूट की और एक लेयर ये चिया सीड बेस जो हमने बनाया है उसकी करनी है। और इस तरह से लेयरिंग करते करते हम पूरा ग्लास फिल कर देंगे और बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है इसका। इसे मैंने शुगर फ्री और डेयरी फ्री रखा है तो ये और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाता है। तो इस तरह से देखिए ये डेजर्ट हमारा रेडी हो गया है। इसे आप ब्रेकफास्ट में भी इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इसे आप ड्राई फ्रूट से भी टॉप कर सकते हैं। फेस्टिवल सीज़न में अगर होममेड मिठाई मिल जाए तो क्या कहने। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक सिंपल सी रेसिपी जो कि है बेसन की बर्फ़ी। बेसन की बर्फ़ी के लिए मैंने दो कप लिया है बेसन और एक कप लिया है घी। एक कप मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर लिया है, डेढ़ कप लिया है शुगर और वन कप पानी। बस ये सिंपल से रेसिपी के साथ हम इसे बनाने वाले हैं।
सबसे पहले हम एक पैन को हीटअप करेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे जो हमने घी लिया। घी को बिल्कुल हल्का सा ही गर्म करेंगे और उसके बाद हम इसमें पहले एक कप बेसन डालेंगे, उसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें जो गुठलियाँ बनती हैं ना वो थोड़ी सी डिज़ोल्व हो जाए। जब आपको लगे कि ये सेट हो गया है बेसन इसमें, उसके बाद आप जो नेक्स्ट वन कप है वो इसमें ऐड कर दें और उसको भी एक अच्छा सा मिक्स दे दें। इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके इसको बैचेस में डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको हमें लगभग पाँच से दस मिनट तक के लिए भूनना है जब तक इसमें से खुशबू नहीं आने लगती और सारा ही जो घी है इसमें एब्जॉर्ब नहीं हो जाता। उसके बाद पहले तो आपको ये थोड़ा सा रनी लगेगा पानी जैसा, उसके बाद ये ड्राई होने लगेगा। इसके बाद जब बेसन हमारा भुन जाए फिर हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर को जस्ट इसके साथ हमें मिक्स करना है, भूनना वगैरह नहीं है ज़्यादा, तो इसको इसलिए हमने लास्ट में डाला है जब हमारा बेसन भुन गया। अब जब ये सारी चीज़ें एक सार हो गई हैं, ये देखिए इस तरह से, और इसमें से घी भी लूज़ आउट होने लगा है थोड़ा सा, तो बस ये बेसन हमारा भुनकर रेडी है। इसको हम रख देंगे इस साइड। तो मैंने यहाँ पर गैस को कर दिया है बंद और थोड़ी देर इसको ऐसे ही चलाएंगे ताकि ये जले नहीं। इसके बाद इसको साइड रख देंगे। चाशनी के लिए यहाँ पर मैंने एक कप पानी लिया है, उसमें डेढ़ कप चीनी डाला है। पानी की क्वांटिटी आप थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं। जिस भी ट्रे में आपको उसको सेट करना है उसको आप इस तरह से इको बेक से लाइन कर लें। इसको आपको ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, डायरेक्टली आप इसको यूज़ कर सकते हैं और इसको आप रीयूज़ भी कर सकते हैं। जैसे मैंने पहले मिठाई बनाने के लिए यूज़ किया था और वही शीट मैं यहाँ पर अगेन बर्फ़ी बनाने के लिए यूज़ कर रही हूँ। चाशनी को भी स्टार्टिंग में आपको हल्की आंच पर इस तरह से रखना है ताकि वो सारी डिज़ोल्व हो जाए। इसमें फ्लेवर के लिए आप डाल सकते हैं इलायची पाउडर या फिर मैंने यहाँ पर केवड़ा एसेंस डाला है। और बीच बीच में इसको चेक करते रहेंगे जब तक इसमें एक तार नहीं बनने लगता, बस तब तक इस चाशनी को हमने पकाना है। जैसे ही तार बनना शुरू होता है उसी टाइम पे आपको ये भुना हुआ जो बेसन है वो इसमें ऐड कर देना है। इस टाइम पे गैस को थोड़ी सी कम रखें ताकि ये छिटके नहीं। और इसके बाद बस सब बेसन को इस चाशनी के साथ अच्छे से मिक्स करना है। स्टार्टिंग में आपको लगेगा थोड़े से लम्स फॉर्म होने शुरू हो गए हैं, पर जैसे जैसे आप इस पर काम करना शुरू करेंगे ये एकदम स्मूथ हो जाएगा, बिल्कुल हलवे की तरह। तो ये देखिए इस तरह से ये हो गया है। इसको भी लगभग तीन से चार मिनट लग जाते हैं सेट होने के लिए। तो यहाँ पर बीच बीच में आप चेक करते रहें। इसको कटोरी में ले लें, अगर ये गोला सा बन जाता है यानी कि जमने की कंसिस्टेंसी में आ जाए, उस टाइम पे आप गैस बंद कर दें और इसको थोड़ी देर और चलाते रहें ताकि ये जो कढ़ाई होती है ना ये गर्म हो जाती है काफ़ी। उसके बाद भी अगर आप इसको ऐसे ही छोड़ देंगे गैस बंद करके तो ये जलने लगता है। तो ये देखिए काफ़ी थिक भी हो जाता है, थोड़ी देर आप छोड़ेंगे इसको तो ये बेसन हमारा अच्छे से भुन चुका है और चाशनी भी इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है।
तो बस इसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे इस ट्रे में जिसको हमने लाइन किया है इको बेक के साथ में। इस तरह से इसको थोड़ा सा टैप भी कर देंगे ताकि इससे एयर बबल निकल जाए। और ये बर्फ़ी मैं बहुत ज़्यादा थिक नहीं बना रही हूँ तो थोड़ा सा बैटर मैंने अलग से बचा दिया है ये मिक्सचर और इसको हम अलग ट्रे में जमा देंगे। ऊपर से मैंने ड्राई फ्रूट की कतरन से इसको गार्निश कर दिया है और इसको लगभग तीन से चार घंटे सेट करने के लिए रख देंगे ऐसे ही। और ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाती है और जो हमारी ट्रे देखिए वो कितनी क्लीन है। अब हम ये इको बेक की शीट को हल्का सा लूज़ कर लेंगे और इसे हम किसी शार्प नाइफ से इस तरह से स्क्वायर पीसेस में कट कर लेंगे। आप देख ही सकते हैं कितने ब्यूटीफुल ये पीस कट कर आए हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है बेसन की बर्फ़ी का। और इस तरह से चाशनी बनाकर जब हम बनाते हैं तो इसमें बहुत अच्छा ग्लेज़ भी आता है, जो आप देख ही पा रहे होंगे। घर पर जब हम मिठाई बनाते हैं तो उसका अगर मेज़रमेंट एकदम परफेक्ट हो तो वो एकदम परफेक्ट ही बनती है। और इस तरह की जो होममेड मिठाइयाँ होती हैं टेस्ट में तो अमेजिंग होती हैं, साथ ही बिना किसी मिलावट के होती हैं और क्वांटिटी भी आप अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं और अच्छी क्वांटिटी में बन जाती है तो काफ़ी ज़्यादा बचत भी होती है। तो आप भी घर पर ही त्योहारों पर मिठाइयाँ ट्राई कीजिएगा, बहुत ही सिंपल तरीके हैं, आप ज़रूर बना पाएंगे।
तो मैंने तो ये बेसन की बर्फ़ी बनाई थी रक्षाबंधन के लिए, जो सबको बहुत पसंद आई। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा कि आपकी बेसन की बर्फ़ी कैसी बनी।
अगर आप फेस्टिवल सीज़न में बहुत सारी मिठाइयाँ खा चुके हैं या फिर आने वाले फेस्टिवल में खूब सारी मिठाइयाँ एंजॉय करना चाहते हैं तो अपनी डाइट को इस टाइम पे कुछ ऐसा बनाइए कि उसमें आप बहुत सारा प्रोटीन, बहुत सारी वेजिटेबल्स और रॉ फ्रूट्स को इंक्लूड कर पाएँ। तो उसके लिए मैं आपके साथ जो टिप शेयर कर रही हूँ, जब भी आप काले चने या फिर जो काबुली चने होते हैं उनको जब दाल के लिए सोक करते हैं, उन्हें बॉईल करते हैं, तो थोड़ा सा पोर्शन उसका अलग से रख दीजिए फ्रिज में। तो उस तरह से सैलड में जब भी आपको प्रोटीन का कंटेंट ऐड करना है तो आप इन छोलों को या चनों को यूज़ कर सकते हैं। इसमें आप थोड़े से फ्रूट, वेजिटेबल्स रॉ ऐड कर दीजिए, थोड़ा सा एप्पल साइडर विनेगर मिला दीजिए, काला नमक, चाट मसाला और बस इसको एक अच्छा सा मिक्स दे दीजिए। इस तरह से आपका एक हेल्दी सा सैलड रेडी हो जाएगा बहुत ही कम टाइम में। इस तरह से जब हमारे पास इंग्रेडिएंट अवेलेबल होते हैं ना, तो कोई भी चीज़ बनाने में आलस नहीं होता और आप अपनी डाइट को भी मैनेज कर पाएंगे। तो बस ये थी मेरी आज की kitchen tips. उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें।